डॉक्टर दिलीप सिंह जी, स्फूर्ति प्रेरणा का स्वरूप और हमारे लिए अस्तित्व डॉक्टर टीवी कटिमनी जी तथा देवियों और सज्जनों, सभी को संध्या का स्वर्णिम नमस्कार। इस अवसर पर मेरा प्रपत्र का लघुत्तम रूप को आपके सामने प्रस्तुत करने की चेष्टा कर रहा हूं। कृपया सहकार प्रदान कीजिए। शमशेर बहादुर सिंह की कविता। श्रेष्ठ साहित्य हमेशा वही हुआ करता है कि जिनमें युग जीवन और समाज को प्रतिबिंबित कर पाने, उसका दर्पण बन पाने की क्षमता हुआ करती है। सत्य तो यह है कि इसी तरह का साहित्य ही जीवित रहा करता है। साहित्य का सीधा संबंध
एक ही मिनट, एक मिनट जी, एक मिनट। मैं शंकर तेरदाल जी से क्षमा चाहता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ। वरिष्ठ प्राध्यापक, हम सबके बुजुर्ग प्रोफेसर मोहन सिंह जी से मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप अध्यक्षता ग्रहण करें। प्लीज़, आप प्लीज़।
साहित्य का सीधा संबंध भावों और विचारों से रहा करता है। साहित्य में भावना के साथ साथ यथार्थ के लिए भी उचित स्थान रहा करता है। ऐसी ही बेमिसाल कल्पना और यथार्थ भाव लिए कवियों के कवि तथा सौंदर्य के कवि शमशेर हिंदी के उन कवियों में हैं जिन्हें परंपरा और समकालीनता अखंड इकाई के रूप में दिखते हैं। शमशेर के बचपन का नाम कुलदीप सिंह था, मगर बाद में मामा ने बदलकर शमशेर बहादुर सिंह रख दिया। शमशेर विचारधारा से मार्क्सवादी थे और कविता के क्षेत्र में सबसे बड़े प्रयोगकर्ता। प्रयोगवादी और प्रगतिवादी दोनों ही खेमों में वह बराबरी से शुमार किए जाते हैं। उनकी कविताओं में एक तरफ हाँ, एक तरफ प्रकृति प्रेम और सौंदर्य के अनुभूत्यात्मक चित्र बिंब है तो दूसरी तरफ समाज, राजनीति और दर्शन की खरी पैनी कलात्मक अंतर्दृष्टि। शमशेर की कविताओं की विशेषता उनकी अद्भुत बिंबमयता और नूतन प्रतीक व्यवस्था है। कविताओं में पल पल परिवर्तित प्राकृतिक सौंदर्य के आत्मिक, भौतिक और आध्यात्मिक बिंबमालाएं कविता को एक कला विश्व में बदल देती है। उनकी एक कविता में प्रकृति के साथ छायावादी रोमांस और बिंबमालाओं की झंकार किस तरह सुनाई पड़ती है, देखिए। रात नम था, बहुत नीला शंख जैसे भोर का नभ, राख से लिपा हुआ चौका, बहुत काली सिल जरा से लाल केसर से की जैसे धुल गई हो। इसीलिए यह कहने से अतिशयोक्ति नहीं हो सकती कि छायावादी संस्कार, प्रगतिवादी प्रतिबद्धता और प्रयोगवादी कला निष्ठा का अद्भुत संगम उनकी कविताओं में मिलता है। यहाँ एक और उदाहरण प्रस्तुत है कि जिसने छायावादी की दार्शनिकता और बुद्धिवाद की यथार्थता दिखाई पड़ती है। मसलन कवि कहता है कि जीवन सत्य है, कि सत्य और झूठ तथा मनुष्य के व्यक्तित्व का पता ही बात देती है। मनुष्य कुछ नहीं कहता, बात ही बोलती है। बात बोलेगी सत्य का, हम नहीं क्या रंग भेद खोलेगी बात ही। कवि यह भी विश्वास दिलाता है कि यथार्थ में सत्य ही सत्य का रुख होता है। सत्य ही जनता को सुखी बनाकर सुख और जनमंगल का प्रसार करता है। सत्य का रुख है, सत्य का रुख है, सत्य का रुख है, अभय जनता को सत्य ही सुख है। कवि सत्यासत्यान्वेषण में बेहतर इंसान की खोज में वह आतुर है। कवि शमशेर कहते हैं कि आज बहुत से अनोखे कलाकार मिलते हैं, परंतु इंसान के दर्शन दुर्लभ है। मुझको मिलते हैं प्रतीक और कलाकार बहुत, मुझको मिलते हैं प्रतीक और कलाकार बहुत, लेकिन इंसान के दर्शन है मुहाल। शमशेर की अधिकांश कविताओं का स्वर कुंठित प्रेम का है। संवेदना, अभिव्यक्ति दोनों में ये प्रयोगवाद की अतिशय व्यक्तिवादिता के प्रतीक है। वैसे तो अज्ञेय की कविताओं में वस्तु और रूपाकार के बीच में संतुलन स्थापना की चेष्टा है, तो शमशेर की कविताओं में शिल्प के प्रति अतिशय सावधानी दिखाई देती है। शमशेर की प्रतिनिधि कविताओं की भूमिका में डॉक्टर नामावर सिंह जी अपना अभिप्राय इस तरह व्यक्त व्यक्त किया है। कविता में कला का ऐसा संयोजन और यह वैभव कालिदास के बाद शमशेर के ही कला में संभव हो पाया है। शब्द रंग भी है और सुर भी। शब्द में निहित इन संभावनाओं की तलाश जैसी शमशेर में है, अन्यत्र विरल है। इसलिए कहा जाता है कि मुक्त आसंग, चेतना प्रवाह, अमूर्त चित्रात्मकता, शब्द संगीत आदि शमशेर के शिल्प को एक नया रूप अवश्य देते हैं। उन्होंने दूसरा सप्तक की भूमिका में दो बातें विशेष रूप से स्वीकार की हैं। प्रथम यह है कि बम्बई में कम्युनिस्ट पार्टी के सानिध्य ने उन्हें सामाजिक आदर्शों का जो सजीव रूप दिखाया, उससे उनकी कविता को यथेष्ट लाभ मिला और उनकी कविता में परिवर्तन आया। द्वितीय बात यह है कि उन्होंने अनेक कवियों से प्रभाव ग्रहण किया है। पंत से कविता की भाषा, शिवदान सिंह चौहान से प्रभावशील आंदोलन में अभिरुचि तथा Nirala, Lorca, Eliot, Pound, Cummings, Hawkins आदि देश विदेश कवियों से भी प्रभावित रहे हैं। शमशेर बिल्कुल साफ साफ और सरल शब्दों के प्रयोग से कविता की बातें करते हैं। कविता के विशिष्ट शब्दों पर अधिक ध्यान देते हैं। जैसे इन्होंने मौन शब्दों की अच्छी तरह इस्तेमाल किया है। एक जगह वे लिखते हैं, एक दिशा है, सॉरी, एक दिशा नीचे है, एक दिशा ऊपर है यात्रियों, एक दिशा आगे है, एक दिशा पीछे है यात्रियों। मौन के वृत्त में बनी कविता की संरचना और उच्छावन है, जहां पर रंग डूबा है मौन में। मानव की छवियों में प्रत्येक तरह की है, वे मौन में समाहित है। वे सूना सूना पथ है नामक कविता में वे लिखते हैं, सूना सूना पथ है, उदास झरना, एक धुंधली बादल रेखा पर टिका हुआ आसमान, जहां वह काली युवती हंसी थी। शमशेर ने अपनी कविताओं में एक विशेष प्रकार के शिल्प का आविष्कार किया। शमशेर का कवि किसी भी भाव, विचार, निम्न प्रतीक के समग्रता में पकड़ने को भागता है। शायद यह आज की जिंदगी की प्रतिच्छाया है। सरलता, सरसता, मधुरता, प्रगतिशीलता और अभिव्यक्ति की उदात्तता की दृष्टि से शमशेर जी की कविता धनी है। यह अवसर प्रदत्त श्रद्धेय डॉक्टर दिलीप सिंह जी, परम आदरणीय डॉक्टर टीवी कटिमन जी तथा समस्त बुद्धिजीवियों को अनंत अनंत नमन के साथ समाप्त कर रहा हूँ। नमस्कार।